आवंटन के अभाव में यह पहला साल है जो मुहर्रम ऐसे पर्व में शिक्षकों का वेतन भुगतान नहीं होना। यह कार्यालय और सरकार दोनों के कार्य को स्पष्ट परीक्षित करता है। शिक्षकों के प्रति पदाधिकारियों में और सरकार को कितना प्रेम और स्नेह है। पाठक जी के कार्यकाल में जो कार्य हुआ, यह बेंच डेस्क का विद्यालय में जो है दिया जाना, जो कि शिक्षकों को खरीदना था, वह एजेंसी के द्वारा तय करके एजेंसी के द्वारा दिलाया गया। अब विद्यालय पहुंचते ही बेंच डेस्क टूट के अलग हो रहा है।
से डीपीओ स्थापना से मिलकर के यह बात अपने रख रहे हैं कि 31 जुलाई तक इन चारों समस्याओं का निदान उनको हर हाल में करना होगा और शिक्षकों को जो वाजिब उनका हक है वह उनको देना होगा।
News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं बाल मुकुंद। भागलपुर जिला शिक्षा पदाधिकारी के पास अ, अ, शिक्षा के कई अ, सारे नेता जो हैं कि आज मिलने के लिए आए हुए थे। उनसे हम जानेंगे कि आखिर क्या मुद्दा थी उनकी, कि क्या उनका मांग था, जो क्या उनसे आश्वासन मिला जिला शिक्षा पदाधिकारी। क्या नाम हो?
मैं राणा कुमार झा, जिला प्राथमिक शिक्षक संघ भागलपुर का वर्तमान में अध्यक्ष के पद पर हूँ। जिले के चुनाव के पश्चात जिला शिक्षा पदाधिकारी से एक फॉर्मल मुलाकात करना नितांत आवश्यक था। शिक्षकों की बहुत सारी ऐसी समस्याएं हैं जिनका निदान नहीं हो पा रहा। अभी आवंटन के अभाव में यह पहला साल है जो मुहर्रम ऐसे पर्व में शिक्षकों का वेतन भुगतान नहीं होना। यह कार्यालय और सरकार दोनों के कार्य को स्पष्ट परीक्षित करता है। शिक्षकों के प्रति पदाधिकारियों में और सरकार को कितना प्रेम और स्नेह है। बहुत सारी ऐसी समस्याएं हैं। कुछ शिक्षक नगर निगम के अंतर्गत हैं जिसमें आधे का भुगतान हो गया, आधे का भुगतान नहीं हुआ है। एसीपी का मामला है, लंबित पड़ा हुआ है। <clears throat> बहुत सारी समस्याएं हैं जिस पर कि विमर्श करना था डीओ साहब से। संजोग से डीओ साहब नहीं मिले और उपलब्ध उपलब्ध नहीं है कार्यालय में। बात करने पर उन्होंने बताया कि कल पाँच बजे का समय उन्होंने निर्धारित किया है। कल पाँच बजे उनसे मिल कर के हम लोग जो है इस संबंध में बात करेंगे और समस्या का निदान करने का हर संभव प्रयास करेंगे।
कई तरह की शिक्षा विभाग में भ्रष्टाचार का मुद्दा उठता है, इस पे आप क्या कहिएगा?
देखिए, भ्रष्टाचार का जहाँ तक सवाल है, आपने देखा होगा लगातार पूरे महीने में जो है, सिर्फ भागलपुर नहीं पूरे Bihar में जिसकी चर्चा जोरों पर है। यह हमारे जो माननीय ए सी क्या कहते हैं ए सी एस पाठक जी के कार्यकाल में जो कार्य हुआ, यह बेंच डेस्क का विद्यालय में जो है दिया जाना, जो कि शिक्षकों को खरीदना था, वह एजेंसी के द्वारा तय करके एजेंसी के द्वारा दिलाया गया। अब विद्यालय पहुंचते ही बेंच डेस्क टूट के अलग हो रहा है। <clears throat> बोरिंग का काम हुआ है, समरसेबुल बोरिंग करा है तो कहीं पाइप है तो कहीं फिल्टर नहीं है, कहीं मोटर है तो कहीं वायरिंग नहीं है, कहीं टाइल्स है तो कहीं नल नहीं है। यह सब भ्रष्टाचार को स्पष्ट परिलक्षित करता है। स्वयं पदाधिकारी जाकर इसका निरीक्षण करना चाहिए, जांच करना चाहिए। कह देने से थोड़े न होता। हम लोग तो बार बार इस बात को उठा रहे हैं। यह घोर अन्याय है। यह विभाग को जो लूटने की एक साजिश है और साजिश के तहत विभाग को लूटा जा रहा है और हर हाल में जो शिक्षक परेशान होते हैं, शिक्षकों को इससे बचाने का हम लोग हर संभव प्रयास करेंगे। इसमें शिक्षकों को किसी प्रकार का कोई प्रताड़ना नहीं झेलना पड़े। हमारे शिक्षक इसमें कहीं दोषी नहीं हैं।
शिक्षा अब बात होती है, अभी तुरंत ही बात हुई, उन्होंने कहा कि तीन कोटेशन देना, शिक्षक कहाँ से कोटेशन लाएंगे? एजेंसी आपने तय किया है, एजेंसी आपने किससे पूछ करके तय किया? और अगर एजेंसी तय किया तो आपने कोटेशन क्यों नहीं लिया? ये आपकी जवाबदेही है, आपका काम है, शिक्षक इसमें कहीं नहीं है, आप इसको समझें। और भ्रष्टाचार की बात हम लोग लगा उठा रहे, लगातार उठा रहे हैं। हमने जिला प्राथमिक शिक्षक संघ ने भागलपुर के जिला पदाधिकारी को भी पत्र लिखा था इसकी जाँच स्वतंत्र एजेंसी से कराई जाए, लेकिन विभाग ने लिपा पोती करके इसके जांच के लिए प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी को जो उसका एजेंसी का जांच करने के लिए दे दिया। प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी क्या जांच करेंगे? चोर के हाथ में चाबी, ऐसा कहीं जांच थोड़ी होता है। मैं पुनः कहूँ, कहूँगा जिला पदाधिकारी भागलपुर को आपके चैनल के माध्यम से इसकी जांच स्वतंत्र इकाई से कराई जाए और एक एक विद्यालय की जांच कराई जाए।
और हैं और उनसे भी जानते हैं कि उनका क्या कहना है, क्या कहिएगा क्या अभी तक यहाँ पे
या, या पर।
देखिए, अभी हम लोग सात तारीख को, पिछले विगत सात तारीख को जिला प्राथमिक शिक्षक संघ का चुनाव संपन्न हुआ है और जैसा कि अध्यक्ष जी ने आपको अभी बताया कि हम लोग औपचारिक मुलाकात के लिए जिला शिक्षा पदाधिकारी से औपचारिक रूप से भेंट करके जो शिक्षकों की मेजर समस्याएं हैं उसका ध्यान आकृष्ट करने के लिए आज हम लोग यहाँ पे आए हुए थे, जिनमें प्रमुख है जैसे पहला है कि 2022 में जो नियुक्त शिक्षक हैं उनका वेतन निर्धारण, प्रखंड शिक्षक में जो वरीय शिक्षक को कनीय से कम वेतन मिल रहा है उसके इक्विवेलेंट माना समतुल्य वेतन निर्धारण, उसके बाद जो प्रधानाध्यापक और स्नातक प्रशिक्षित वेतनमान में प्रोन्नति प्राप्त पुराने शिक्षक हैं उनको प्रोन्नति तो दे दी गई लेकिन वेतन निर्धारण का लाभ आज तक अनुमान्य नहीं हुआ है, इन विषयों पर।
हुआ है
और लास्ट में एक महत्वपूर्ण बिंदु है जो हमारे वर्किंग Teachers हैं या सेवानिवृत्त Teachers हैं उनको जो एमएससीपी है 10 साल 20 साल 30 साल में मिलना है, उसमें भी कार्यालय द्वारा जो शिथिलता बरती जा रही है, इन विषयों पर हम लोग बातचीत करने के लिए आज आए थे। दुर्भाग्य से आज कोई पदाधिकारी उपलब्ध नहीं है। बात करने के बाद कल का समय उनके द्वारा निर्धारित किया गया है। जिला प्राथमिक शिक्षक संघ के ये चार कार्य प्राथमिकता सूची में शामिल है और हम लोग हर हाल में डीओ साहब से, डीपीओ स्थापना से मिलकर के यह बात अपने रख रहे हैं कि 31 जुलाई तक इन चारों समस्याओं का निदान उनको हर हाल में करना होगा और शिक्षकों को जो वाजिब उनका हक है वह उनको देना होगा।
कि किस कदर शिक्षकों की समस्याएं, साथ ही साथ भ्रष्टाचार पे जिस कदर लगातार आवाज़ें उठाई जा रही है, उसको लेकर के लगातार जो है कि patna से कार्रवाई भी हो रही है। हाल में एक डीओ और दो डीपीओ पे भी सस्पेंड किया गया है। भागलपुर से News4Nation, बाल मुकुंद कुमार।